न्याय दर्शन में जहां जहां भी बुद्धि शब्द आएगा वहां वहां क्या अर्थ होगा? ज्ञान। बुद्धिर उपलब्धिर ज्ञानम इति अनर्थांतरम। कहीं बुद्धि शब्द आए, उपलब्धि आए या ज्ञान आए तो उसका अर्थ ज्ञान ही होता है। तो ये कह रहे हैं युगपत सिद्ध, चलो प्रमाण और प्रमेय दोनों को साथ साथ सिद्ध होते हैं ऐसा मान लेते हैं, प्रमेय और प्रमाण एक साथ ही उत्पन्न होते हैं ऐसा मान लेते हैं। बोले ऐसा मानोगे तो प्रत्यर्थ नियतत्वात्, प्रत्येक विषय का जो ज्ञान है वो नियमित होने के कारण, ज्ञान कैसे हैं? प्रत्यर्थ नियत हैं। तो प्रत्यर्थ नियत होने के कारण क्रमवृत्तित्व अभाव, बुद्धि नाम ज्ञानों का के क्रमवृत्तित्व का अभाव हो जाएगा। क्रमवृत्तित्व मतलब मन एक बार में एक ही ज्ञान उत्पन्न कर सकता है, ऐसा है ना, लक्षण बनाया ना इन्होंने, युगपत ज्ञानानुपत्तिर मनसोलिंगम। अगर साथ साथ हो रहा है तो एक ही साथ कई ज्ञान उत्पन्न होने लगेंगे ना, जितने प्रमेय उतने प्रमाण साथ साथ उत्पन्न हो रहे हैं। तो ये जो ज्ञानों का क्रमवृत्तित्व है ये नष्ट हो जाएगा। बुद्धि नाम क्रमवृत्तित्व अभाव, तो वो सूत्र फिर खंडित होने लगेगा मन का। युगपत ज्ञानानुपत्तिर मनसोलिंगम, तो साथ साथ भी नहीं हो सकते प्रमेय और प्रमाण। यदि प्रमाणम प्रमेयम च युगपत भवतः, यदि आप कहो कि प्रमाण और प्रमेय दोनों साथ साथ ही होते हैं, तो एवं अपि गंधादिषु इंद्रियार्थेषु ज्ञानानि प्रत्यर्थ नियतानि युगपत संभवन्ति। तो कह रहे हैं जो गंध आदि विषय हैं, जो इंद्रियों के अर्थ हैं, उनका जो ज्ञान है वो प्रत्यर्थ नियता नहीं, क्योंकि वो तो प्रत्यर्थ नियत है, जब मन जिसके साथ जुड़ेगा उसका ज्ञान होगा, तो वो क्या होने लगेंगे? युगपत संभवंती थी ज्ञानानाम, ज्ञानों की एक साथ उपलब्धि होने लगेगी। प्रत्यर्थ नियतत्वात् क्रमवृत्तित्व अभाव है, जबकि ऐसा है नहीं, क्योंकि ज्ञान तो प्रत्यर्थ नियत होने के कारण क्रमवृत्ति वाले हैं और यहाँ तो क्रमवृत्तित्व का अभाव होने लगेगा। या इमा बुद्धयः क्रमेण अर्थेषु वर्तन्ते तासां क्रमवृत्तित्वं न संभवतीति। क्योंकि या इमा बुद्धय, जो ये ज्ञान गंधादि ज्ञान हैं, क्रमेण अर्थेषु वर्तन्ते, एक क्रमशः एक एक पदार्थ में बरतते हैं, तासाम क्रमवृत्तित्वं न संभवती थी, तो उनमें क्रमवृत्तित्व संभव ही नहीं हो सकेगा यदि प्रमाण और प्रमेय को साथ साथ मानेंगे तो।
और व्याघातश्च युगपत ज्ञानानुपत्तिर मनसोलिंगम। और ये जो सूत्र है सोलह नंबर सूत्र प्रथम अध्याय के प्रथम आह्निक का, इसका भी व्याघात होने लगेगा, इसका भी खंडन होने लगेगा। युगपत ज्ञानानुपत्तिर मनसोलिंगम इस सूत्र का भी खंडन होने लगेगा। तो तीनों ही दृष्टि से ये दोष आ गया कि प्रमाण ना तो प्रमेय से पहले हो सकता है, ना तो बाद में हो सकता है, ना तो साथ साथ हो सकता है। तो तीन ही तो अवस्थाएँ हो सकती हैं, त्रिकाल में ही तो कोई वस्तु टिक सकती है, और ये त्रिकाल में ही संभव है नहीं। तो कह रहे हैं एतावांश्च प्रमाण प्रमेययोः सद्भाव विषयः स च अनुपपन्न इति। एतावांश्च, एतावान मतलब त्रिकाल, तीन काल ही तो हो सकते हैं प्रमाण और प्रमेय के सद्भाव का। प्रमाण और प्रमेय के सद्भाव विषय के एतावांश्च सद्भाव विषय, ये तीन काल ही उसके सद्भाव के हो सकते हैं। स च अनुपपन्न, और वो तीनों काल अनुपपन्न है। तस्मात् प्रत्यक्षादीनां प्रमाणत्वं न संभवति इति, इसलिए प्रत्यक्षादि प्रमाणों का अस्तित्व संभव नहीं है, प्रमाण हो ही नहीं सकते। तो इन्होंने तो प्रमाणों की तीन तीन प्रमाणों की लक्षण बताए थे, इन्होंने एकदम से ध्वस्त कर दिया कि अस्तित्व ही नहीं है प्रमाण का। ऐसा होता है पूर्व पक्षी। आप खूब सारी सारी जिंदगी लगा करके कोई उपलब्धि करो, वो एक मिनट में आके बिल्कुल कुछ नहीं है, सब ऐसे ही ऐसे होते हैं पूर्व पक्षी। अब ये इसका समाधान कर रहे हैं, अस्य समाधि ही। और प्रथम दृष्टया जो व्यक्ति सुनते हैं ना, उनको झट से जचती है पूर्व पक्षी की, हाँ बात तो सही कह रहे हैं, कुछ नहीं, एकदम से जच जाता है। तो अब ये इसका समाधान दे रहे हैं। उपलब्धि हेतु उपलब्धि विषयस्य च अर्थस्य पूर्व पर सहभाव नियमात् यथा दर्शनम विभाग वचनम। अभी भाष्यकार उसका उत्तर दे रहे हैं, आगे सूत्रकार भी देंगे। कह रहे हैं उपलब्धि हेतु, उपलब्धि हेतु मतलब प्रमाण, और उपलब्धि विषय मतलब प्रमेय। तो कह रहे हैं उपलब्धि हेतु उपलब्धि विषयस्य अर्थस्य, प्रमाण और प्रमेय का पूर्व पर सहभाव अनियमात, इसके पूर्व पर और सहभाव का अनियम होने से यथा दर्शनम विभाग वचनम, जैसा देखा जाए वैसा ही विभाग कर लेना चाहिए। मतलब इन तीनों का कोई एक तरफा नियम नहीं है कि प्रमाण पहले होगा या प्रमेय पहले होगा, कहीं पहले प्रमाण होगा, कहीं बाद में प्रमाण होगा, तो कहीं साथ साथ होगा। तो इसलिए अनियम होने से, कोई एक तरफा नियम न होने से यथा दर्शनम, जैसा जहाँ देखा जाए वैसा विभाग कर लेना चाहिए। कह रहे हैं क्वचित उपलब्धि हेतु पूर्वम पश्चात उपलब्धि विषय। कहीं कहीं उपलब्धि हेतु अर्थात प्रमाण पहले होता है और पश्चात उपलब्धि विषय बाद में प्रमेय होता है। यथा आदित्यस्य प्रकाशः उत्पद्यमानानाम। उत्पद्यमानानाम आदित्यस्य प्रकाशः। तो उत्पन्न होने वाली जो वस्तुएँ हैं वो तो क्या हैं? प्रमेय। और उसका प्रमाण क्या है? आदित्य का प्रकाश। तो इसमें प्रमाण पहले होता है, पहले सूर्योदय होता है, फिर सब लोग अपनी अपनी वस्तुएँ बनाना शुरू करते हैं। कुंभकार कुंभ बनाता है, जुलाहा वस्त्र बनाता है, स्वर्णकार स्वर्ण की वस्तुएँ बनाता है। जितनी भी चीजें बनती हैं, अब तो चलो लाइट आ गई, लेकिन पहले जो जिस समय में ये लिखे गए होंगे तो सब अपना अपना काम किस समय शुरू करते हैं? सूर्योदय के बाद ही करते हैं। तो कह रहे हैं कि जैसे यहाँ पर पहले प्रमाण, प्रमाण मतलब साधन जिससे उस चीज को बनाया जाएगा, तो पहले आदित्य का प्रकाश होता है, बाद में उत्पन्न होने वाली वस्तुएँ होती हैं। और क्वचित पूर्वम उपलब्धि विषय पश्चात उपलब्धि हेतु, और कहीं ऐसे होता है कि उपलब्धि का विषय अर्थात प्रमेय वो पहले होता है और पश्चात उपलब्धि हेतु, उपलब्धि का हेतु अर्थात प्रमाण बाद में होता है। यथा अवस्थितानाम प्रदीपः, जैसे कमरे में अवस्थित वस्तुएँ पहले होती हैं, वस्तुएँ क्या हैं? प्रमेय, और बाद में दीपक ला करके वो अभिव्यक्त होती हैं, दीपक को लाया जाता है। तो वहाँ पर पहले क्या है? प्रमेय, और बाद में क्या है? प्रमाण। तो पहले भी प्रमाण होता है, बाद में भी प्रमाण होता है। क्वचित उपलब्धि हेतु उपलब्धि विषयश्च सह भवतः, और कहीं कहीं उपलब्धि का हेतु प्रमाण और उपलब्धि का विषय प्रमेय, ये दोनों साथ साथ होते हैं। जैसे धूमेन अग्नि ग्रहणम इति, धुआँ प्रमाण है और अग्नि प्रमेय है, लेकिन दोनों साथ साथ ही तो होते हैं। अग्नि जलती है तभी तो धुआँ होता है, धुआँ को देख के अग्नि का अनुमान लगाया जाता है। तो ये भाष्यकार ने बता दिया कि प्रमाण कहीं पहले होता है प्रमेय से, कहीं बाद में होता है, कहीं साथ साथ होता है, लेकिन त्रिकाल में होता है। उपलब्धि हेतुश्च प्रमाणम प्रमेयम तु उपलब्धि विषय, ये दो शब्दों का प्रयोग कर रहे थे तो उसको खोल रहे हैं कि उपलब्धि का हेतु क्या होता है प्रमाण, और उपलब्धि का विषय क्या होता है प्रमेय। एवं प्रमाण प्रमेययोः पूर्व पर सहभावे अनियत, तो इस प्रकार प्रमाण और प्रमेय में पूर्व भाव, पर भाव और सहभाव ये अनियत हैं।
यथा अर्थो दृश्यते तथा विभज्य वचनीय इति। तो जैसा जिस पदार्थ में देखा जाता है वैसा उसका विभाग करके व्याख्या करके बता देना चाहिए। तत्र ऐकांतेन प्रतिषेध अनुपपत्ति, तो जो यहाँ पर पूर्व पक्षी ने एकांत से प्रतिषेध कर दिया था ना कि प्रमाण का अस्तित्व ही नहीं है, तो उस प्रतिषेध की अनुपपत्ति है। सामान्यन खलु विभज्य प्रतिषेध उक्त, तो सामान्य रूप से ये व्याख्या करके इन्होंने प्रतिषेध कर दिया था जो कि अनुचित है। आगे कह रहे हैं समाख्या हेतु हो त्रैकाल्य योगा तथा भूता समाख्या। समाख्या हेतु हो त्रैकाल्य योगात, समाख्या हेतु का त्रिकाल के साथ योग होने से, समाख्या हेतु मतलब प्रमाण, समाख्या मतलब संज्ञा, और उस प्रमाण संज्ञा का, उस संज्ञा का हेतु क्या है? प्रमाण। माने प्रमाण रूपी जो समाख्या है, प्रमाण रूपी जो संज्ञा है, उसका हेतु। किसी भी संज्ञा का हेतु क्या होता है? उसका प्रवृत्ति निमित्त, जिस प्रवृत्ति निमित्त को लेकर के वो संज्ञा उपस्थित हुई है। तो यहाँ पर प्रमाण रूपी जो समाख्या है, जो संज्ञा है, इसका हेतु क्या है? इसका प्रवृत्ति निमित्त। तो कहते हैं उसके प्रवृत्ति निमित्त का त्रैकाल्य योगा, तीन काल के साथ योग होने से तथा भूता समाख्या, तभी तो वो समाख्या वैसी होती है। समाख्या के हेतु का जब तीन काल के साथ संबंध है तो समाख्या का भी तो त्रिकाल के साथ संबंध होगा ना। यत् पुनः इदम पश्चात सिद्धौ असति प्रमाणे प्रमेयम न सिद्ध्यति, कह रहे हैं जो आपने कहा था कि पश्चात सिद्धौ, यदि बाद में इसकी सिद्धि माने प्रमाण की और पहले ही प्रमेय माने, तो कह रहे हैं यत् पुनः इदम पश्चात सिद्धौ असति प्रमाणे, प्रमाण के बिना हुए प्रमेयम न सिद्ध्यति, प्रमाण के बिना प्रमेय कैसे होगा? प्रमाणेन प्रमीयमाणो अर्थ प्रमेयम इति विज्ञायते इति, ये जो आपने आक्षेप लगाया था कि भाई पहले प्रमाण होना चाहिए, फिर प्रमाण से प्रमीयमाण जो अर्थ है उसको हम प्रमेय संज्ञा कहें, तो कह रहे हैं अब उनका एक एक का उत्तर हम आपको दे रहे हैं। प्रमा प्रमाणम इति एतस्य समाख्याया उपलब्धि हेतुत्वं निमित्तम तस्य त्रैकाल्य योगः। कह रहे हैं जो प्रमाण रूपी जो ज्ञान है, प्रमा प्रमाणम इति एतस्याः समाख्याया, ये जो संज्ञा है, प्रमाण रूपी जो संज्ञा है, उसकी उपलब्धि हेतुत्वम, उसकी उपलब्धि का जो हेतुत्व, हेतुत्व माने प्रमाणत्व, अर्थात निमित्तम, उपलब्धि के हेतु का जो निमित्त, तस्य त्रैकाल्य योग, उसका त्रिकाल के साथ योग होने के कारण, उसका त्रिकाल के साथ योग है। माने प्रमाण रूपी जो संज्ञा है, समाख्या है, और उसका जो हेतु, जो प्रवृत्ति निमित्त है, उसका त्रिकाल के साथ योग होने के कारण ये जो समाख्या प्रमाण रूपी संज्ञा है, इसका भी त्रिकाल के साथ योग है, ये कह रहे हैं। कैसे उसका, कैसे वो हेतुत्व दिखा रहे हैं। उपलब्धिम आकार्षीत, उपलब्धिम करोति, उपलब्धिम करिष्यति इति समाख्या हेतु त्रैकाल्य योगात। उपलब्धिम आकार्षीत, उपलब्धि को किया माने जाना किसी वस्तु को, और उपलब्धिम करोति किसी वस्तु को जानता है, उपलब्धिम करिष्यति जानेगा। तो ये तीनों ही तो प्रयोग होते हैं, तो त्रिकाल के साथ योग है ना। जाना किसी वस्तु को जानता है या जानेगा, तो ये समाख्या हेतु है। समाख्या हेतु हो तो इन तीनों ही वाक्यों का त्रैकाल्य योगा, तीनों कालों के साथ योग होने से समाख्या तथा भूता, समाख्या का भी तीन काल के साथ योग होगा, वो भी वैसी ही होती है। कैसे? प्रमीतो अनेन अर्थः प्रमीयते प्रमास्यते इति प्रमाणम। प्रमीयते अनेन अर्थ, इसने इसने किसी अर्थ को जाना, और प्रमीयते जानता है, और प्रमास्यते जानेगा। किसी पदार्थ को किसी साधन से जाना, जानता है या जानेगा, तो ये क्या हो गया? प्रमाण। तो तीन काल के साथ योग हो गया। प्रमितम प्रमीयते प्रमास्यते इति प्रमेयम। एवं सति भविष्यति अस्मिन् हेतुतः उपलब्धि। तो कह रहे हैं ऐसा होने पर अस्मिन् हेतुतः उपलब्धि भविष्यति। अस्मिन् कस्मिन्? प्रमेय विषय, ये जो प्रमेय विषय है इसमें हेतुतः उपलब्धि भविष्यति, प्रमाण से, हेतु से, इस हेतु से, किस हेतु से? समाख्या का जो हेतु है, इस समाख्या के हेतु का तीन काल के साथ योग होने से प्रमाण का भी तीन काल के साथ योग रहेगा। ठीक है, स्पष्ट हो गया। चलूं आगे। प्रमास्यते अयम अर्थः प्रमेयम इदम इति एतत् सर्वं भवति इति। तो कह रहे हैं प्रमास्यते अयम अर्थ माने जाना जाएगा, या प्रमास्यते अयम अर्थ प्रमेयम इदम सर्वम एतत् सर्वम भवति इति, जाना जाएगा या जाना या जानता है, ये सब प्रयोग प्रमाण से ही होते हैं।
त्रैकाल्य अभ्यनुज्ञाने च व्यवहारान अनुपपत्ति ही, व्यवहार अनुपपत्ति ही। और कह रहे हैं त्रैकाल्य अनभ्यनुज्ञाने, अगर आप तीन काल के साथ इसका संबंध नहीं मानेंगे तो व्यवहार ही नहीं हो पाएंगे, ये आपको मानना ही पड़ेगा। माने त्रिकाल के साथ संबंध न मानने पर व्यवहार अनुपपत्ति, सारे व्यवहार तो ऐसे ही होते हैं ना, जैसे कैसे उदाहरण दे रहे हैं, यश्च एवं न अभ्यनुजानीयात तस्य पाचकम आनय पक्षति लावकम आनय लविष्यति व्यवहारो नोपपद्यते इति। अगर आप त्रिकाल के साथ इसका नहीं मानेंगे प्रमाण का योग, तो यश्च एवं अभ्यनुजानीयात, अगर कोई ऐसा माने कि भाई ये इसका तो नहीं होता है तीन काल के साथ योग, तो कह रहे हैं तस्य उसके मत में पाचकम आनय, भाई पाचक को लेके आओ, पक्षति पकाएगा, तो ये व्यवहार होगा ही नहीं ना। आप यहाँ पर बोलते हो ना कि भाई आज रसोई में कोई है नहीं, भाई पाचक को बुलाओ, तो पाचक संज्ञा तो तब हो जब वो पकाए, तो ये तो भविष्यकालिक संज्ञा हो गई ना, तो आप ये व्यवहार कर ही नहीं सकते हैं। तो लेकिन करते तो हैं, हम ऐसे ही बोलते हैं कि भाई किसी पाचक को बुलाओ, पक्षति पकाएगा। लावकम आनय, काटने वाले को, खेत में कटाई करने वाले को लाओ, लविष्यति कटाई करेगा, तो जब वो काटे तब तो उसकी संज्ञा हो। तो ये जो समाख्या का हेतु है इसका संबंध तीन काल के साथ होता है, और अगर ऐसा नहीं मानेंगे तो व्यवहार उत्पन्न नहीं होंगे। आगे प्रत्यक्षादीनाम अप्रामाण्यम त्रैकाल्या सिद्धे। अब इन्होंने पहले अपनी बात की, अब उसकी बात को कह रहे हैं। प्रत्यक्षादीनाम अप्रामाण्यम त्रैकाल्या सिद्धे इत्येवं आदि वाक्यम प्रमाण प्रतिषेधः। तो कह रहे हैं ये जो आपने सूत्र में कहा पूर्व पक्षी ने कि प्रत्यक्ष आदि प्रमाणों का अप्रमाणत्व है, क्योंकि त्रिकाल की में इसकी असिद्धि होने से, तीन काल में इसका अस्तित्व न होने से, इत्यादि जो वाक्य हैं ये प्रमाण का प्रतिषेध करने वाले, तत्र अयम प्रष्टव्य, तो उनसे हमारा ये पूछना है, अथ अनेन प्रतिषेधेन भवता किम क्रियते इति, माने इस प्रतिषेध से आप किस चीज का प्रतिषेध कर रहे हैं, ये किस चीज का प्रतिषेध कर रहे हैं? प्रमाण का, कि प्रमाण होता ही नहीं है, होता ही नहीं तो आप जो बोल रहे हो वो क्या है?
वो भी तो प्रमाण है ना। तो बोले इस व्यक्ति से ये पूछना चाहिए कि ये किस चीज का विरोध कर रहा है, ये कह करके इस सूत्र के माध्यम से। अथ अनेन प्रतिषेधेन भवता किम क्रियते इति, किम संभवो निवर्त्यते अथ असंभवो ज्ञाप्यते इति। आप किसका निषेध कर रहे हो? कोई चीज संभव थी उसकी आप निवृत्ति कर रहे हो क्या? अगर संभव आप मान रहे हो तो भी आपने मान ही लिया, और यदि असंभव है उसको ज्ञापित कर रहे हो तो भी आपका ज्ञापित करना व्यर्थ है, क्योंकि जो है ही नहीं, असंभव है, उसको क्या ज्ञापित करना। तो हम आपसे ये पूछना चाहते हैं किम संभवो निवर्त्यते अथ असंभवो ज्ञाप्यते इति, तद यदि संभवो निवर्त्यते, तो यदि किसी चीज की संभावना है और उसकी आप निवृत्ति कर रहे हैं तो यहाँ अल्पविराम लगा लीजिए निवर्त्यते के बाद। सति संभवे प्रत्यक्षादीनाम प्रतिषेधानुपपत्ति ही, तो जब संभव ही है, कोई चीज होने ही वाली है, तो उसके बारे में प्रतिषेध करना व्यर्थ है, प्रतिषेध की अनुपपत्ति है। जब आपने संभावना मान ही ली कि प्रमाण तो होता है, तो अब उसका क्या प्रतिषेध करोगे जब मान ही लिया तो। और अथ असंभव ज्ञाप्यते, और यदि है ही नहीं कोई चीज और उसको आप ज्ञापित कर रहे हैं, तो कह रहे हैं प्रमाण लक्षण प्राप्त प्राप्त ही प्रतिषेध है। तो पहले आपने प्रमाण को मान लिया जो कि था ही नहीं, अगर वास्तव में असंभव है तो पहले आपने उसको संभव क्यों माना, और मान लिया संभव, अब उसका प्रतिषेध कर रहे हैं आप, तो ये बन ही नहीं पाएगा ना। अथ असंभव ज्ञाप्यते प्रमाण लक्षण प्राप्त तर्हि प्रतिषेध। जब आपने प्रमाण के लक्षण को प्राप्त कर लिया, आपने जान लिया उसको, फिर आप उसका प्रतिषेध कर रहे हैं, तो प्रमाण असंभवस्य उपलब्धि हेतुत्वात् इति। जो असंभव था प्रमाण, उसकी उपलब्धि का हेतुत्वात् इति, उसका हेतुत्व स्वीकार करते हुए आप उसका प्रतिषेध कर रहे हैं, तो ये भी उचित नहीं है। किम चाहता है, क्या मतलब आपका इससे? अच्छा, जब कोई व्यक्ति पकड़ा जाता है तो फिर वो <laughs> इनोसेंट बनने की कोशिश करता है। पूर्व पक्षी क्योंकि पकड़ में आ गया, सिद्धांति की बात उसने बहुत जोर से उसका खंडन कर दिया, तो वो जान पूछ के क्या कह रहा है, किम चाहता है, क्या मतलब आप कहना क्या चाह रहे हैं? बोले कहना ये चाह रहे हैं त्रैकाल्या सिद्धे प्रतिषेधानुपपत्ति ही। बोले आपका जो प्रतिषेध है उसकी तीन काल में योग न होने से अनुपपत्ति है।
ये तो प्रमाण की अनुपपत्ति बता रहे थे, ये कह रहे हैं त्रैकाल्या सिद्ध, तीन काल में असिद्ध होने से, क्या असिद्ध होने से? आपका प्रतिषेध। आपका प्रतिषेध का योग तीन काल में ही नहीं है, आप मना कर ही नहीं सकते, इसलिए प्रतिषेध अनुपपत्ति, आपके प्रतिषेध की त्रिकाल में सत्ता नहीं है उसकी असिद्धि होने से। अस्य तो विभाग है, अब एक एक करके ये बता रहे हैं। पूर्वम ही प्रतिषेध सिद्धौ असति प्रतिषेधे किम तेन प्रतिषिध्यते। यदि आप कहो कि प्रतिषेध पूर्व में होता है और जिसको प्रतिषेध किया जा रहा है प्रतिषेध्य वो बाद में होता है, तो नहीं हो सकता ऐसे। और यदि कहो कि पहले प्रतिषेध्य होता है बाद में प्रतिषेध होता है, वो भी नहीं हो सकता, और दोनों साथ साथ भी नहीं होते। तो त्रिकाल में आपके प्रतिषेध की अनुपपत्ति है। कैसे? पूर्वम ही प्रतिषेध सिद्धौ, यदि पहले ही प्रतिषेध की सिद्धि होगी, प्रतिषेध तो पहले से ही है, तो कह रहे हैं असति प्रतिषेध्ये, जब कोई प्रतिषेध करने वाली वस्तु है ही नहीं, किम तेन प्रतिषिध्यते, तो आपके प्रतिषेध के द्वारा किसका प्रतिषेध किया जा रहा है? बिना प्रमेय के प्रमाण किसका? तो बल कोई वस्तु ही नहीं थी प्रतिषेध करने योग्य, तो आपने प्रतिषेध किसका किया? पश्चात सिद्धौ, और यदि आप कहो कि प्रतिषेध विषय तो पहले है और बाद में हम उसका प्रतिषेध कर रहे हैं, तो इसलिए प्रतिषेध की पश्चात सिद्धि है। पश्चात सिद्धौ, बाद में यदि प्रतिषेध की सिद्धि माने तो प्रतिषेध्य सिद्धि, यहाँ पर आ की मात्रा को हटा लेना, प्रतिषेध्य सिद्धि प्रतिषेध अभावात इति। बोले फिर आपने प्रतिषेध की सिद्धि को तो मान ही लिया, तो इसलिए प्रतिषेध अभावात इति, प्रतिषेध का अभाव होने से, क्योंकि यदि आप कहो कि पहले तो कोई प्रतिषेध्य विषय है और बाद में हम उसका प्रतिषेध कर रहे हैं, तो आपने मान ही लिया ना उसको, तो अब आपका प्रतिषेध करना व्यर्थ है। युगपत सिद्धौ प्रतिषेध्य सिद्धि अभ्यनुज्ञानात अनर्थ का प्रतिषेध इति। और यदि आप कहो कि दोनों साथ साथ होते हैं, प्रतिषेध और प्रतिषेध्य, ये दोनों साथ साथ हैं, युगपत सिद्धौ प्रतिषेध्य सिद्धि अभ्यनुज्ञानात्, तो आपने प्रतिषेध्य की सिद्धि को स्वीकार करके अनर्थ का प्रतिषेध है, फिर प्रतिषेध करना व्यर्थ है, क्योंकि पहले उसको स्वीकार किया फिर उसका खंडन किया, तो स्वीकार करके खंडन करना तो स्वीकार करना ही हो गया, एक तरह से मान ही लिया आपने। तो आपका ये प्रतिषेध तीनों काल में सार्थक नहीं होगा। प्रतिषेध लक्षणे च वाक्ये अनुपपद्यमाने सिद्धम प्रत्यक्षादीनां प्रमाणत्वम इति। तो ये जो आपका प्रतिषेध लक्षण वाक्य था, क्योंकि इसका कोई प्रमाण तो है नहीं आपके प्रतिषेध का, तो ये एक वाक्य आपने बोला था, तो ये जो आपका प्रतिषेध लक्षण वाला वाक्य था उसके अनुपपद्यमाने, उसके अप्राप्त होने पर सिद्धम प्रत्यक्षादीनाम प्रमाणत्वम, प्रत्यक्ष आदि प्रमाणों की सिद्धि अच्छे धड़ल्ले से सिद्ध होती है, बल्कि आपका प्रतिषेध त्रिकाल में असिद्ध होता है। कथम, कैसे? फिर भी ये कह रहे हैं कैसे, समझ तो गए, फिर भी कह रहे हैं कैसे, तो उसका उत्तर और दे रहे हैं। सर्व प्रमाण प्रतिषेधाच्च प्रतिषेध अनुपपत्ति ही। कह रहे हैं चलो हम आपकी ही बात को माने कि प्रमाण होते ही नहीं हैं, तो सर्व प्रमाण प्रतिषेधाच्च, सभी प्रमाणों का प्रतिषेध होने से, क्योंकि आपके मत में कोई प्रमाण नहीं है, तो सभी प्रमाणों का प्रतिषेध होने से प्रतिषेध अनुपपत्ति, आपके प्रतिषेध की भी तो अनुपपत्ति होती है ना। कैसे? इस व्यक्ति की प्रतिज्ञा क्या है? प्रमाण नहीं होता है। हेतु क्या दिया? त्रैकाल्या सिद्धे, त्रिकाल में असिद्धि होने से। तीसरे नंबर पे उदाहरण लाना पड़ेगा इसको अपना पक्ष सिद्ध करने के लिए। तो उदाहरण क्या होता है? प्रत्यक्ष प्रमाण होता है, क्योंकि उदाहरण हमेशा प्रत्यक्ष का ही दिया जाता है। तो जब ये किसी चीज को लाएगा अपने पक्ष को सिद्ध करने के लिए उदाहरण के रूप में, तो प्रमाण को सिद्ध कर ही लिया इन्होंने। और अगर ये कहे कि कोई भी प्रमाण नहीं होता है और ये उदाहरण पेश नहीं कर पाएगा, तो इसका पक्ष वैसे ही असिद्ध हो गया, क्योंकि हेतु भी तभी सिद्ध होगा उदाहरण साधर्म्यात साध्य साधनम हेतु। तो उदाहरण लाना पड़ेगा, उसके साथ साधर्म्य दिखाना पड़ेगा, तभी हेतु सिद्ध होगा। और यदि हेतु भी नहीं है तो फिर उसकी बात प्रामाणिक नहीं मानी जाएगी, क्योंकि किसी बात को प्रामाणिक करने के लिए कोई हेतु होना चाहिए, और हेतु को सिद्ध करने के लिए, अर्थवान बनाने के लिए उदाहरण के साथ साधर्म्यता होनी चाहिए। तो ये कह रहे हैं त्रैकाल्या सिद्धि इति अस्य हेतोः यद उदाहरणम् उपादीयते हेत्वर्थस्य साधकत्वं दृष्टान्ते दर्शयितव्यम् इति न च तर्हि प्रत्यक्षादीनाम् अप्रामाण्यम। त्रैकाल्या सिद्धि तीन काल में असिद्धि है। इति अस्य हेतु, ये जो आपने प्रतिज्ञा की थी इसका हेतु यद उदाहरणम उपादीयते, इसके हेतु को सार्थक बनाने के लिए जो आप उदाहरण देंगे, हेत्वर्थस्य साधकत्वं दृष्टान्ते दर्शयितव्यम इति, उस हेत्वर्थ का साधकत्व है वो तो दृष्टांत में दिखाना पड़ेगा ना आपको। साध्य साधर्म्यात साध्य साधनम हेतु। न च तर्हि प्रत्यक्षादीनाम अप्रामाण्यम, तो यदि तो आप वो दिखा दोगे तो प्रत्यक्ष आदि का अप्रामाण्य नहीं माना जाएगा। अथ प्रत्यक्षादीनाम अप्रामाण्यम, और यदि प्रत्यक्ष आदि का अप्रामाण्य है आप दिखा नहीं पाओगे तो उपादीयमानम अपि उदाहरणम न अर्थम साधयिष्यति। तो जो आपने प्रतिज्ञा की थी, उपादीयमान जो था आपका प्रतिज्ञा, वो भी उदाहरण के बिना न अर्थम साधयिष्यति, अर्थ के बिना वो आपकी प्रतिज्ञा भी सिद्ध नहीं होगी। सोयम सर्व प्रमाण व्याहतो हेतु अहेतु, तो सब प्रमाणों को व्याहत करने वाला ये जो आपने हेतु दिया था ना त्रैकाल्या सिद्धि, ये आपका हेतु कैसा हो जाएगा? अहेतु, क्योंकि उसका कोई आपके पास दृष्टांत ही नहीं है, तो ये हेतु अहेतु हो जाएगा। और कौन से प्रकार का अहेतु हो जाएगा? सिद्धांतम अभ्युपेत्य तद्विरोधी विरुद्ध। ये पहले पढ़ा है ना हम, सिद्धांत को स्वीकार करके उसका विरोधी विरुद्ध हेतु देना वो विरुद्ध नाम का हेतु होता है, हेत्वाभास होता है। वाक्यार्थो ही अस्य सिद्धांतः, तो बोले ये हमारा सिद्धांत क्या है, इस वाक्य का अर्थ ही, माने कोई भी प्रमाण नहीं है, ये वाक्य ही इसका सिद्धांत है। सच वाक्यार्थः प्रत्यक्षादीनि नार्थम साधयन्ति इति, तो ये जो वाक्यार्थ है ये प्रत्यक्षादीनि न अर्थम साधयन्ति, तो प्रत्यक्षादि है ही नहीं जब इसके मत में, तो ये इसका वाक्यार्थ माने ये पंचावयव वाक्य अपने प्रतिज्ञा को सिद्ध नहीं कर पाएगा। अर्थम न साधयन्ति इति। इदं च अवयवानाम उपादानम अर्थस्य साधनाय इति, क्योंकि हेतु उदाहरण क्या होते हैं? इदं च अवयवानाम उपादानम अर्थस्य साधनाय, अवयवों का जो उपादान है, हेतु, दृष्टांत इत्यादि, ये अर्थस्य साधनाय, उस प्रतिज्ञा को, अर्थ को सिद्ध करने के लिए होता है, और वो आपके पास है नहीं। अथ न उपादीयते, और यदि आप वो उदाहरण नहीं दे पा रहे हैं तो अप्रदर्शित हेत्वर्थस्य दृष्टान्ते न साधकत्वम इति। हेत्वर्थ को यदि आप दृष्टांत में नहीं दिखा सकते हैं तो आपका हेतु साधक नहीं बन पाएगा, साध्य का साधन नहीं बन पाएगा। न साधकत्वम इति निषेधो नोपपद्यते हेतुत्व असिद्धेरिति। और आपका हेतुत्व असिद्ध होने से आपका जो निषेध करने वाली प्रतिज्ञा थी कि प्रमाण नहीं होते हैं, वो भी नहीं हो पाएगा। तो ये इनका त्रिकाल की असिद्धि हेतु लेकर के प्रमाण का खंडन करने चले थे, प्रतिषेध का ही खंडन हो गया। तो शेष कल पढ़ेंगे, आज यहीं विराम लेते हैं। ओ शांति शांति शांति। श्री गुरुभ्यो नमः।